सब्सक्राइब करें विरोत की रसुई चैनल को बेल आइकन को दबाएं जिससे हमारी लेटस्ट वीडियो आखे पास फौरल पहुत जाएं नमस्कार विरोत की रसुई में आपको स्वागत है आया जम बनाने जा रहे हैं भर्वा करेला और यह बर्वा करेला नौर्मल जगां इसमें बेसम इस्तमाल करेंगे इसके ली लिए हमने करीब 500 घ्राम घ्रेल लिए इसको उपर से निकाल लिया है शेका चिलका अगल नमक लगा के वहल थे तो ट्यूप में रख लिया था और इसके बास को आठ गरम पानी में इसको मीश करेंगे फिरी उसके बाद इसके चीला कि अंधर का जो बीज वगेरा निकाल लेंगे अपर इसमें स्टफिंग के लिए हम प्याज लेंगे तीन प्याज हे बड़े इसको उन्से पढ़ली आइने लस्डने 10 से पंदा कनिया इसको ने बारिक कात लिया है तलने के लिए से लिए पाइब गाए ऑर हींग तीन से चार चुटकी इस में हमारा मसाला रहेगा खटाई पिसी जितना आप खड़ता हखाना चाहें तो तो आप से में इसमें 2 चमश खटाई लिए और एक चमश दाल मिर्श, आदा चमश हमने इसमें हल्दी लिया और आधी कटोड़ी यानी 5-6 चमश इसमें पंच पोड़न मसाला जिसमें सौफ, कलॉंजी, मेथी और इसमें मेथी हैं, कलॉंजी हैं, सरसो हैं, धन्या हैं, इनको रोष्ट करके पीस लिया है, और इसका इससे पहले हम इसका मसाला आपको बनाना बताया था, और यह बेसान है, 4-5 चमश इसको अभी हमने दिमी आच पे 2-3 मट भून के इसको निकाल लिया है, और नमक स्वादिन उसार, सबसे पहले हम करेले को बॉयल करेंगे, करेले को हल हम निकाल देंगे, इसको हम बूनेगे, इस तरह हमने अधिran, 10 मिनट अुबार्ध करने के बाद इसको हमने, और फ़रका स्थंटा होने बाद इसको, और बहुत ज़्यादा इसको हमें गयला धोी और इस हवा बंस मे तोER निकाल देंगे, और इसको थोरदैर हभी हमने रख और एक हम बरतन में सारए निकाल के रख लेंगे। अब हमें रख गरम करेंगे और उसमें हमें तेल डाला हूँ और इसमें कटावा लखसाँ अ अब इसमें प्यास जाल देंगे। हम बेशनी करेला बना रहे हैं। इसको आप बनाके आप चोटर कर बिरा सकते हैं। इसको बनाके आप खंडा करके इसको प्रीज में लगा ले जो करेगे। अगर आपको हमारी वीडियो को लाइक करें। और कमारी परियो को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन जुरू दोगा है। इसके हमारी लेटर फीडियो आप तक फॉरण पहुंचे। प्याज को जदो जदा में प्याज करना हल्का कर गुलाबी करना इसको और इसको में टेज आपके ही भूनना ही। इसको पड़ा पड़ा हमारा ये प्याज गलग फोटे। प्याज हमारा गलग जैने हो दुगी है इसको अब इसमें महीं डाल जाएंगे। और इसमें हम ये कटा हुआ। जो हमने करे लेगा बीच का भाग और उपर का भाग भी निकादा था। और इसको निकल जाएगी। करेला को जबी अपकातें तो तो नमक लगाके आप इसको इसका भंटे इसको बूटकर रगजी। तो पर जिसको भी कलमाट बने सब निकल जाएगे। इसको गाजे को भूल लेगे। च responders को जाएगे। और वास्ते के लिए पिरेलला बना के इस प्रता हमें करेलेगे। व्शून है कि एक पानी प्रती सुखा लेए ल से विना ऐसकते हैं। अप इसको वह जाना कथ उसको आप करेला बना के प्रतार दिसको बसुऔर आखक पुरहां है। अब इसमें हम नमक डाल दाएंगे, नमक पर एक कोमर डाल दाएंगे, और इसमें हम पन्पुरा मसाला यानि करेले का मसाला, इसमें करनाजी काई मसाला बोटे हैं, इसको डाल के भून देएंगे, और मसाली मधूने के बाद हम इसमें पिरसी खटाई, घाल्दी, और रेची पॉटर डाल देंगे, और इसको दीमे आजपे इसको, तो पून लिया है, आब इसमें हम बेशन बुरावा डाल देंगे, और आइसको भी वह एक से दो मेरा आप अगया है कि हमारी करेले की स्टफिंग भरकर तयार है आप इसको ठंडा कर लेंगे है हमारे करेले के स्टफिंग ठंडी हो गई है और करेले भी सुख गए है अब इस तरह करेला निकाल लेँगे देखियो करेलिय का अंदर का सब्सक्राइब और इसको इसके स्टफिंगे, इस था हम इस अभर या इस ऐसली में बन यह इसको ऐसे हम, इसको इसमें बहुत इसला ही बर्ला न है और इस तरह इसको दबा देंगे और तागा इस तोल के रख लिए हमारा इस था बर के त्यार और करेलियम सब भर लेंगे और एक तरफ हमने गैस पर कढ़ाई गरम होने के लिए रख दीए इस तरह का करेला बहुत ही स्वादिश्ट लगता है आप बेशन डाल के बना के एक बड़ देखेंगे तो जब आप खाएंगे खुदी आपको वालुम हो जाएगा इस तरह का करेला बहुत बढ़िया लगता है अब और इस तरह हम सारे करेले बहलें देखें हमने इस तरह सारे करेले यह बल लिये और मसाला इस में जदह तरह द्रें भरके और इसको तागे साथ लिपेट दिया है कि अब इसको फ्राइब करते हैं तेल भी गरम होच चुका है तेल गरम होच चुका है अब इसमें करेले डाल देंगे इस तरह हम सीधे सीधे डाल देंगे और इसको भी दी मिया ते आटके को फ्राइब करेंगे और स्कूम थवाइब साओ आइसे रिफा हिला के स्कूम सेख लेंगे और इसको फॉरसा अलाट परटके भी स्कॉम फॉरसा सेख लेंगे और इसको फॉरसा अब इनकों निकाल देंगे इनको अमने लाना स्कुल्कुले सेख लिए और इनको खंदा करके आप इसको अब इसका तेविश भाट साफ परके दुबारा डालेंगे सेख लेगे अब इसको अब इसको निकाल देंगे लिजय बनका त्यार है बेसनी करे ले आप इसे बनाए खिलाए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरू से जरूर करें धन्यवाद अब इसको अबंड़ आप झाल झावध परके लाट से जरूर के लाट से लेगे